नमस्कार, मैं advocate naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel vidhan ka gyan पर। जब भी कोई दो पक्षकारों में किसी संपत्ति को लेकर विवाद हो जाए, किसी कॉन्ट्रैक्ट को लेकर विवाद हो जाए या फिर रुपयों की वसूली का कोई मामला हो, ऐसी सारी स्थितियों में हमें मामले को कोर्ट में ले जाने के लिए Civil Case फाइल करना पड़ता है। Civil Case फाइल करने के लिए सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 में प्रोविजंस दिए हुए हैं। यदि हम उन प्रोविजंस के अनुसार केस फाइल नहीं करते हैं तो हमारा केस रजिस्ट्रेशन के तुरंत बाद एडमिशन की स्टेज पर ही खारिज हो जाता है। आज की इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि Civil Case होता क्या है और उसे फाइल करने के लिए स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर क्या होगी। Civil Case को फाइल करने के बाद उसमें सुनवाई के लिए प्रोसीजर क्या होगी, इसके लिए हमने एक अलग से वीडियो बनाया है जो इस वीडियो के बाद आपको मिल जाएगा। दोस्तों, हम नियमित तौर पर आपके लिए उपयोगी कानूनी जानकारियाँ आसान भाषा में वीडियो के माध्यम से लाते रहते हैं, इसलिए यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम वीडियो शुरू करें इसके पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और अगर वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। सबसे पहली बात तो यह आती है कि Civil Case होता क्या है। अलग-अलग कानून में अलग-अलग सिविल अधिकारों का उल्लेख किया गया है और जब भी हमारे किसी सिविल अधिकार का उल्लंघन होता है तो उस उल्लंघन के खिलाफ हमारे पास Civil Case पेश करने की रेमेडी भी होती है। माना कि हम किसी आदमी से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि वो कोई सामग्री जो हमारे किसी उपक्रम में काम आती है हमें नियमित तौर पर दो साल तक सप्लाई करेगा, लेकिन वो आदमी कुछ महीनों तक सप्लाई करने के बाद ही सप्लाई को रोक देता है, जिसके कारण हमें नुकसान भी होता है और परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। तो हम ऐसे आदमी के खिलाफ उस सप्लाई की पूर्ति नियमित तौर पर करने के लिए और हमें हुए नुकसान की क्षतिपूर्ति करने के लिए सिविल वाद फाइल कर सकते हैं। इसी प्रकार यदि हम किसी संपत्ति के स्वामी हैं तो उस संपत्ति का मालिक होने के नाते भी हमारे कुछ अधिकार होते हैं और कोई ऐसा व्यक्ति जो उन अधिकारों को यूज़ करने में बाधा पहुंचाता है उस आदमी के खिलाफ भी हम Civil Case फाइल कर सकते हैं और उसे ऐसी बाधा पहुंचाने से रोक सकते हैं। सिविल राइट्स या Civil Case कितने प्रकार के होते हैं इसकी कोई सीमा नहीं है। शॉर्ट में इतना ही कह सकते हैं कि कोई भी कानून जो हमें सिविल अधिकार प्रदान करता है, यदि उस अधिकार का उल्लंघन होता है तो उसके लिए हम Civil Case फाइल कर सकते हैं। Civil Case कैसे फाइल किया जाएगा इसके बारे में प्रोविजंस सिविल प्रोसीजर कोड 1908 में दिए गए हैं। हमें कोई भी Civil Case उनके अनुसार ही पेश किया जाना होता है। यदि कोई केस सिविल प्रोसीजर कोड के प्रावधानों के अनुसार पेश नहीं किया जाता है तो उसे एडमिशन की स्टेज पर ही खारिज कर दिया जाता है।
जैसे कि हमने पहले बात की, Civil Case को फाइल करने के लिए सबसे पहले हमारा कोई सिविल अधिकार मौजूद होना चाहिए और किसी व्यक्ति के द्वारा उस अधिकार का उल्लंघन किया गया होना चाहिए। जिस व्यक्ति को ऐसा अधिकार प्राप्त है और जो अधिकार के उल्लंघन पर दावा लाता है उसे वादी या प्लेंटिफ कहा जाता है और जिस व्यक्ति के द्वारा ऐसा उल्लंघन किया जाता है उसे प्रतिवादी या डिफेंडेंट कहा जाता है। Civil Case फाइल करने के पहले सबसे पहले यह ध्यान देना होता है कि हमारा केस कौन सी कोर्ट से संबंधित है, क्योंकि हर कोर्ट का क्षेत्राधिकार भौगोलिक स्थिति के अनुसार और रुपयों की सीमा के अनुसार अलग-अलग होता है। वादी के द्वारा केस फाइल करने के लिए सबसे पहले दावा तैयार करवाया जाता है। इस दावे को वादपत्र भी कहते हैं। वादपत्र में वादी और प्रतिवादी के पूरे नाम और पते अंकित किए जाते हैं। उसके बाद वह दावा किस अधिनियम के किस प्रावधान के अंतर्गत लाया जा रहा है ऐसा अंकित किया जाता है और वादपत्र में ही वादी की स्टोरी को संक्षेप में लिखते हुए वादी का क्या सिविल अधिकार है और प्रतिवादी के द्वारा उसे किस प्रकार बाधित किया गया है या उल्लंघन किया गया है, ये सारी बातें लिखी जानी होती हैं। वादपत्र में यह लिखा जाना भी आवश्यक है कि प्रतिवादी के द्वारा वादी के अधिकार का उल्लंघन कब और कौन सी तारीख को किया गया है, यानी वादी को प्रतिवादी के खिलाफ वादकारण कौन सी तारीख से प्राप्त है। ऐसा लिखा जाना इसलिए आवश्यक है क्योंकि हर चीज़ की सुनवाई के लिए एक लिमिटेशन होती है और उस लिमिटेशन के अंतर्गत ही कोई भी दावा कोर्ट में पेश किया जा सकता है। मान लीजिए यदि आपने किसी व्यक्ति को रुपए उधार दे रखे हैं और आप उसकी वसूली के लिए दावा पेश करना चाहते हैं तो रुपए उधार दिए जाने की तारीख से तीन साल के भीतर भीतर वसूली के लिए दावा पेश किया जा सकता है। किसी भी दावे के लिए अगर लिमिटेशन ख़त्म हो जाती है तो ऐसे दावे पर कोर्ट सुनवाई नहीं करता। वाद कारण की तारीख और लिमिटेशन लिखे जाने के बाद वादी के द्वारा वाद का कुल मूल्यांकन भी किया जाता है और वाद के मूल्यांकन के अनुसार वाद के साथ कोर्ट फीस का भुगतान भी वादी को करना पड़ता है। साथ ही वादपत्र में यह भी लिखा जाना जरूरी होता है कि उस कोर्ट को वादी का वाद सुनने का अधिकार किस प्रकार से प्राप्त है। ये सारी चीज़ें लिखने के बाद वादी के द्वारा यह लिखा जाता है कि वादी को कोर्ट से क्या रिलीफ अपेक्षित है या वादी कौन सी रिलीफ कोर्ट से प्राप्त करना चाहता है, और फिर अंत में वादी के द्वारा वादपत्र का सत्यापन किया जाता है। इस तरह से जो वादपत्र तैयार करवाया जाता है वो दो प्रतियों में तैयार करवाया जाना होता है और दोनों प्रतियां असल प्रतियां होती है, जिन दोनों पर ही वादी के और उसके अधिवक्ता के साइन होते हैं। वादपत्र के साथ ही वादपत्र के समर्थन में वादी का एक शपथ पत्र भी तैयार करके साथ में पेश करना पड़ता है।
इसके साथ ही एक अलग प्रारूप में वादी और प्रतिवादी के रजिस्टर्ड पते भी वादपत्र के साथ पेश करने होते हैं। इन सभी चीज़ों के बाद वादी के द्वारा जिस वकील का चुनाव अपने केस के लिए किया गया है, उस वकील के नाम से एक वकालतनामा तैयार करवाया जाता है। वकालतनामे की वैसे कोई फीस नहीं होती, लेकिन अधिवक्ता कल्याण कोष की नाममात्र की सी फीस वकालतनामे के लिए लगती है और ये फीस हर जगह अलग-अलग हो सकती है। Civil Case फाइल करने के लिए वे सारे दस्तावेज जिन पर वादी निर्भर करता है या जिन दस्तावेजों से वादी अपने दावे को साबित करना चाहता है, वो सारे दस्तावेज एकत्रित किए जाएंगे और उनके लिए एक सूची तैयार की जाएगी। उस सूची का प्रारूप भी सिविल प्रोसीजर कोड में दिया गया है। उसी प्रारूप में सूची तैयार करके सूची के साथ सारे दस्तावेज भी वाद पत्र के साथ पेश किए जाने पड़ते हैं। इतनी सारी सामग्री के अलावा प्रतिवादी के नाम से नोटिस या समन और उस नोटिस या समन की तामील के लिए जो खर्चा लगता है वो भी वादी के द्वारा दिया जाता है और समन के साथ वादपत्र की एक कॉपी भी पेश की जाती है जो प्रतिवादी को समन के साथ सुपुर्द की जाती है। आजकल हर केस को ई फाइलिंग के माध्यम से फाइल किया जाना अनिवार्य कर दिया गया है, इसलिए ई फाइलिंग का प्रारूप फाइल के ऊपर ही ऊपर लगाया जाता है और फिर उस फाइल को पूरा करके कोर्ट के रीडर या रजिस्ट्रार के सामने पेश कर दिया जाता है। कोर्ट का रीडर या रजिस्ट्रार फाइल पेश होने के बाद में उसकी जांच करता है कि क्या वह फाइल सिविल प्रोसीजर कोड के प्रावधानों के अनुसार पेश की गई है या नहीं। यदि वो प्रावधानों के अनुसार पेश की गई है तो केस को रजिस्टर कर लिया जाता है और यदि प्रावधानों के अनुसार पेश नहीं की गई है या उसमें कोई कमी पाई जाती है तो ऐसी कमी पूर्ति के लिए वादी को अवसर दिया जाता है। यदि वादी उस अवसर को प्राप्त करने के बाद कमी की पूर्ति कर देता है तो फाइल को रजिस्टर कर लिया जाता है और यदि अवसर मिलने के बाद भी वादी के द्वारा उस कमी को पूरा नहीं किया जाए तो केस को उसी स्टेज पर खारिज कर दिया जाता है। हालांकि इस तरह से खारिज किए गए केस को दोबारा भी पेश किया जा सकता है। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी साबित होगी। ऐसी ही उपयोगी विधिक जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।